ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
कि जो हमारे कानूनी हक है वो तो कम से कम हमें दिए जाए, और अपने हक की मांग करना ये तो संवैधानिक अधिकार है। भर्तियां ना होने का कारण तो यही हम समझ सकते हैं कि सरकार की नीयत अब सरकारी सेक्टर को क्रश करने की है, वो नहीं चाहती कि सरकारी सेक्टर बढ़े।
बट इन चीज़ों को दरकिनार करते हुए मेरा मुख्यतः मांग है 10 से 12 प्रकार की इनका डिमांड है, ठीक है, जो मैनुअल के मुताबिक, रोस्टर के मुताबिक होना चाहिए, जो नहीं किया जा रहा है।
CCA में आपका स्वागत है। हम उत्तर प्रदेश के ज़िला shamli में हैं और ज़िला shamli में आज एक धरना चला हुआ है रेलवे कर्मियों का, जो आ, उनकी जो मांगे हैं वो प्रशासन के खिलाफ है एक तरीके से कि जो रेलवे प्रशासन में जो ट्रैकमैन के जो कर्मचारी है उनकी वो धरना कर रहे हैं ज़िला shamli में यहाँ। और हम बातचीत करेंगे कि किन उनकी क्या मुख्य मांगे हैं और किन मांगों को लेकर रेलवे कर्मचारी धरना कर रहे हैं। जी नमस्कार सर।
जी नमस्कार,
हाँ करवा दो। आ, सर क्या मसला है, क्या किन कारणों से धरना देने की नौबत आ रही है?
मैं as a zonal general secretary Narendra Panchal, all India railway track maintainer union का महासचिव, जोनल महासचिव। आज मुझे shamli ब्रांच में इस धरने में शिरकत करनी पड़ी। कारण क्या है कि यहाँ उपमंडल स्तर की जो समस्याएं हैं उनका निवारण नहीं हो पा रहा है। समस्याएं कुछ इस प्रकार हैं, जैसे कि हर रोज़ जिस प्रकार ट्रैक की देखरेख के लिए कीमैन और पेट्रोलमैन को गश्त लगानी होती है और वो गश्त उसको कम से कम पर डे 20 किलोमीटर चलाया जा रहा है। वो गश्त का जो बीट है वो घटाया जाए। वो वर्तमान में बीट 8 किलोमीटर प्रत्येक गैंग को दिया गया है, वो बीट घटा के 4 किलोमीटर की जाए ताकि एरिया जितना कम होगा ट्रैक की देखरेख उतनी अच्छे से हो पाएगी। दूसरा, यहाँ पर कोई भी जो कार्य है, जैसे कि फाटक पर गेटमैन जो ड्यूटी करते हैं, वो रोस्टर के मुताबिक उनसे ड्यूटी नहीं लिया जा रहा है। जो ड्यूटी उनकी एक सप्ताह में 60 घंटे होनी चाहिए, उनसे 72 घंटे ड्यूटी लिया जा रहा है। कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं, अतिरिक्त कार्य करने के बाद कर्मचारी को एक्स्ट्रा कंपनसेट रेस्ट या फिर ओवर टाइम का भुगतान होना चाहिए, जो यहाँ नहीं दिया जाता है। साथ ही इस संबंध में कोई भी कर्मचारी जब कभी कोई दस्तावेज कार्यालय को प्रस्तुत करता है, चाहे वो सेक्शनल पीडब्ल्यूआई को देता हो एसएससी कार्यालय में, या फिर एडीएन कार्यालय, सहायक मंडल अभियंता के कार्यालय में जमा करने जाता, तो वहाँ पर इसकी चीज़ की पावती नहीं दी जाती, एक्नॉलेजमेंट मिलता नहीं है, जिसके कारण कर्मचारी पूर्ण रूप से अपनी कार्रवाई नहीं कर पाता है। वर्तमान में देखा जाए तो आ, सबसे बड़ी गंभीर समस्या इस ट्रैक मेंटेनर कैडर में एक है, आए दिन पटरी पर वो रन ओवर हो जाते हैं। जिस प्रकार आवारा पशु घूमते हर वो कट जाता है, ठीक उसी प्रकार पटरी पर काम करने वाला कर्मचारी जो ट्रैक मेंटेनर है वो प्रतिदिन रन ओवर हो रहे हैं, जिनकी एनुअल आज जो संख्या है वो करीबन रन ओवर होने वालों की तादाद 500 को क्रॉस करने को है पूरे भारत में, का आंकड़ा मैं आपको बता रहा हूँ। तो फिर भी उसके बावजूद भी प्रशासन सूद लेने को तैयार नहीं है। रेलवे बोर्ड जीपीएस को बाद में लेके आया, पहले लेके आया रक्षक डिवाइस। एक ऐसा डिवाइस था कि यदि आपकी जेब में होगा, आपके पास होगा, तो जिस पटरी पर आप चल रहे हैं वहाँ से आने वाली रेल की दूरी इसका पता बताते हुए वो बीप करेगा।
सायरन देगा और उससे एक संकेत मिलेगा, जिसके पास वो यंत्र है उससे संकेत मिलेगा कि आपको पटरी से नीचे उतरना है और अपनी जान बचानी है।
अभी तक किसी कर्मचारी के पास इस तरह के गैजेट्स है?
हाँ, अब ऐसा गैजेट्स उनको दिया नहीं गया। उनको गैजेट ऐसा दिया गया जिससे कर्मचारी को ज़्यादा तकलीफ हो और अधिकारी चुपचाप घर बैठ के उसकी लोकेशन ट्रेस करता रहे। जबकि एक पीडब्ल्यूआई को भी, एक आईएन को भी, सबको गश्त लगाना चाहिए और साथ में निरीक्षण भी करना चाहिए। बट इन चीज़ों को दरकिनार करते हुए मेरा मुख्यतः मांग है, 10 से 12 प्रकार की इनका डिमांड है, ठीक है, जो मैनुअल के मुताबिक, रोस्टर के मुताबिक होना चाहिए, जो नहीं किया जा रहा है। और आज उन्हीं चीज़ों को लेकर आज ये प्रदर्शन यहाँ रखा गया है एक दिवसीय।
किस तरह की समस्याओं से आप सामना कर रहे हैं?
मैं विशाल एआरटीयू शामली शाखा का ब्रांच अध्यक्ष, और आज हमने जो ये एक protest ऑर्गेनाइज किया है, इसका मकसद ये है कि हम जितने भी ट्रैकमैन कर्मचारी हैं उनकी रोज़मर्रा की ड्यूटी के दौरान बहुत सारी कानूनी सुरक्षाएं उनको जो मिली हुई है और उनके जो हक बनते हैं उनसे उनको वंचित किया जा रहा है। जैसे कि हमारा ड्यूटी टाइम है जो फिक्स आठ घंटे, कई बार होता क्या है हमसे अतिरिक्त कार्य लिया जाता है आठ दस घंटे ग्यारह घंटे, उसके एवज में कानून रूप से जो लेबर लॉ कहते हैं उसके एवज में या तो ओवर टाइम अलाउंस कर्मचारी को मिलना चाहिए या कंपनसेटरी रेस्ट एक मिलना चाहिए, अगले दिन की बचत या समय की छूट। लेकिन होता क्या है अतिरिक्त कार्य करवाने के बावजूद भी हमें इनमें से किसी भी सुविधा का लाभ नहीं मिलता है और इससे कर्मचारी को बहुत ही ज़्यादा शोषण का शिकार होना पड़ता है। इस कई बार होता क्या है आदमी नाइट की ड्यूटी में जब बुलाया जाता है कर्मचारी को तो दिन में उससे जो कानून है उसके हिसाब से उससे हाफ ड्यूटी और हाफ वर्क लिया जाना चाहिए। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि पूरी ड्यूटी करने के बाद पाँच मिनट के मार्जिन से दस मिनट के मार्जिन से ऑफिसर बोल देते हैं कि आपको नाइट में आना है। अगर कोई कर्मचारी इसके खिलाफ आवाज़ उठाता है कि कानूनी रूप से तो ये गलत है, आपको प्री इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए थी, तो कर्म उस कर्मचारी को टारगेट किया जाता है। और कहीं ना कहीं जब वो कानून लागू करवाने की बात करता है तो उसको सबक सिखाना, टारगेट करना और बाई हुक और बाई क्रुक उसको टारगेट किया जाता है। इस चीज़ के खिलाफ हमारे protest है कि जो हमारे कानूनी हक है वो तो कम से कम हमें दिए जाए और अपने हक की मांग करना ये तो संवैधानिक अधिकार है। इसी चीज़ के लिए हमने आज यहाँ protest बुलाया है। इसके अलावा और भी विभिन्न विभिन्न तरह की समस्याएं हैं।
तो भर्तियां ना होने का क्या कारण आपको नज़र आता है पिछले चार पाँच सालों में?
भर्तियां ना होने का कारण तो यही हम समझ सकते हैं कि सरकार की नीयत अब सरकारी सेक्टर को क्रश करने की है। वो नहीं चाहती कि सरकारी सेक्टर बढ़े। सरकार लगातार हम देख रहे हैं कि जैसे प्राइवेटाइजेशन की आंधी पूरे देश में चल रही है, एक एक सेक्टर को चुन चुन कर प्राइवेट किया जा रहा है। ऐसे रेलवे में भी बहुत सारे विभाग ऐसे उनमें भर्तियां ही नहीं है। कोई नया नोटिफिकेशन भी जारी होगा, पहले होता क्या था, हर नोटिफिकेशन में जितने विभाग है हर विभाग के में भर्तियां निकलती थी। रेलवे के अंदर जितने सब डिपार्टमेंट है, रेलवे एक बड़ा डिपार्टमेंट हो गया, उसके अंदर भी बीस तरह के डिपार्टमेंट है। अब बहुत सारे विभाग ऐसे उनमें भर्तियाँ नहीं निकलती है। तो सरकार कहीं ना कहीं सर जनता को नौकरी देने से भी पीछे हट रही है। उसकी नीयत नहीं है कि जनता को नौकरी दी जाए। और जो कर्मचारी नौकरी पे है उनके ऊपर इतना वर्कलोड आ गया है और उसका विरोध करते हैं तो सरकार उनको कहीं ना कहीं डराने का, धमकाने का ये काम करती है कि या तो आप बिल्कुल गुलामों के जैसा बिहेवियर रखो अपना, हर चीज़ की हाँ जी करो, किसी भी गलत चीज़ के खिलाफ आवाज़ ना उठाओ, और अगर आप आवाज़ उठाओगे, अगर आपने गलत चीज़ का विरोध किया तो आपको हम बाहर भी कर सकते हैं। तो हम यही चाहते हैं कि इस शोषण के चलते कोई इंसान कैसे नौकरी कर सकता है, वो अपने परिवार को क्या समय दे पाएगा। परिवार है, फैमिली है, माँ बाप है, घर से इतनी दूर वो नौकरी करता है। और जैसे बताया कि रन ओवर की समस्या, ट्रैक मैन देश में इंडियन आर्मी भी इतने में भी इतने शहीद नहीं होते, हमारे नौजवान भाई, हमारे सैनिक भाई, उससे ज़्यादा ट्रैकमैन शहीद होता है रेलवे में। इतना बेसिक इसको रीढ़ की हड्डी कहा जाता है और आज सरकार ने और अधिकार ने रीढ़ की हड्डी तोड़ने का काम किया है रेल के।
जैसे भाई कह रहे हैं समस्या है, घर में भी दिक्कतें होती होगी।
बिल्कुल बिल्कुल होती है जी, ड्यूटी करने में प्रॉब्लम होती है। जैसे उन्होंने बताया कि भाई डबल काम लिया जाता है, उसकी में तो प्रॉब्लम होती है घर आने जाने में और बहुत सारी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। वैसे ही मानसिक दबाव तो बनता ही है जी।
एक तरह से मानसिक दबाव भी बनता होगा,
डबल ड्यूटी करेंगे, डबल काम करेंगे तो मानसिक दबाव तो बनेगा जी बिल्कुल।
कि एक जो कीमैन होता है जो रोजाना ट्रैक की गश्त करता है, जिसकी जिम्मेदारी है कि ट्रैक कहीं से किसी भी माध्यम से कोई उसमें क्रैक ना आ जाए, कोई कमी उसमें ना आ जाए, उसकी जिम्मेदारी का काम है, उसको बोला जाता है की मैन।
जिम्मेदारी का काम होता है।
उसको इतना बड़ा एरिया दे दिया गया है कवर करने के लिए, जो रेलवे के जो अधिनियम है, जो रेलवे का मैनुअल है जिसमें लिखा हुआ है कि किस कर्मचारी की क्या ड्यूटी होगी, उसके अनुसार उससे लगभग डबल काम करवाया जा रहा है। डबल काम, डबल, और उसके एवज में उसको कोई लाभ नहीं दिया जा रहा है। बल्कि जब वर्कलोड दोगुना होने के चलते कई बार छोटी अगर कोई मिस्टेक उससे हो जाती है जो उतनी बड़ी कुछ है भी नहीं, उसको बात का बतंगड़ बना के और राई का पहाड़ बना के उसको डराया जाता है, उसको सताया जाता है। तो ये समस्या हमारी मांग है कि जो रेलवे में मैनुअल के अनुसार हमसे ड्यूटी ली जाए और हमारे जो हक बनते हैं वो हमें दिए जाए, और अगर हमें हक नहीं दिए जाएंगे तो ये संघर्ष आज से जो शुरू हुआ है लगातार जारी रहेगा। और आज यहाँ ज़रूरत पड़ी तो यहाँ, और आगे अगर डिवीजन स्तर पर भी हमें कोई protest ऑर्गेनाइज करना पड़ा तो अपनी मांगों को हम लगातार उठाते रहेंगे।
आज़ाद भारत के ऊपर जो गुलामी का जीवन हम जीवन व्यतीत कर रहे हैं, निश्चित तौर पर उसको भी संघर्ष के ज़रिए हटाया जाएगा। और हमारा सभी से यही कहना है कि निश्चित तौर पर जब तक कर्मचारी है, जितना भारत देश का जनसंख्या है, सवा सौ करोड़ देशवासी बोला जाता है, उनके ऊपर केंद्रीय कर्मचारियों की संख्या एक करोड़ है। तो देखा जाए तो वर्कलोड ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है। तो यदि इसको बांटना है तो सरकार को अपने सभी मंत्रालयों के तहत समय समय पर भर्ती करते रहना चाहिए ताकि कर्मचारियों को समस्या का सामना ना करना पड़े।
जैसे भाई एक शब्द कह रहे थे प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण, उसका असर आपको लगता है, आप मानते हैं कि उसका असर है इन चीज़ों पर?
जी। बिल्कुल सबसे बड़ा असर है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, छोटा एग्जाम्पल आपको देते हैं हम। मान लो कोई कैजुअल लेबर, कैजुअल लेबर का मतलब है अप्रशिक्षित कर्मचारी, जिसको कोई नॉलेज ही नहीं है, अनस्किल्ड एम्प्लॉय बोलेंगे उसको। अगर आप उसको प्रशिक्षित कर्मचारी के का वाला काम उसको देंगे तो निश्चित तौर पर वो उसकी दखल अंदाजी कहीं ना कहीं रेल यात्रियों के लिए खतरे का कारण बनेगा।
अब रेलवे ने क्या किया है कि कैजुअल लेबर को लाना शुरू कर दिया है कॉन्ट्रैक्टर के ज़रिए, और वो पटरी पर जो गश्त लगाता है वो ट्रेनिंग लेके आता है, तब जाके उस पर पटरी का काम सौंपा जाता है। यदि किसी कर्मचारी को बगैर प्रशिक्षण के आप पटरी पर उतार दें, नंबर एक तो उसको खुद की जान का जोखिम, पहला खतरा। दूसरा उन रेल यात्रियों का खतरा, यदि कभी रेल संबंधी कोई ऐसी घटना घट जाती है, कोई फ्रैक्चर हो जाता है तो उसका ड्रिलमेंट होने का खतरा ज़्यादा रहता है। तो उस फ्रैक्चर को वो आदमी जिसको प्रशिक्षण दिया ही नहीं गया तो कैसे सुरक्षित कर पाएगा? तो बड़ा ही गंभीर विषय है। आज आए दिन सारी की सारी मैं कहता हूँ, अगर पथ प्रदर्शक जो हैं वही अगर भक्षक बन जाएंगे तो रेल यात्रियों को खतरा महसूस होगा।
शासन प्रशासन का क्या कहना है, आपकी बातचीत हुई है?
बातचीत इस विषय पे अब तक तो हुआ नहीं है। अभी देखते हैं, इंटेलिजेंस आएंगे और अधिकारी लोगों से मिलवाएंगे कि यहाँ की जो समस्याएं हैं तो यहीं से अगर उन निवारण हो जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। अगर यहाँ निवारण नहीं होता है तो shamli शाखा कल को दिल्ली मंडल कार्यालय की ओर कूच करने के लिए तैयार है।
हम उत्तर प्रदेश के ज़िला shamli में थे, जहां पर रेलवे कर्मचारियों का धरना चला हुआ है। रेलवे कर्मचारियों का कहना है कि कहीं ना कहीं शासन प्रशासन द्वारा, अधिकारियों द्वारा उनका कहीं ना कहीं शोषण किया जा रहा है। जुड़े रहे आप CCA से, उत्तर प्रदेश से आपको खबरें आती रहेगी। धन्यवाद।
हम्म। नहीं, हम तो एक साइड में पानदान लगा के शांति में चुपचाप, न कोई बाधा ट्रैफिक की है।
लॉन्ग शॉट लेना कि लेगा।